नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन भी प्रेस कर दीजिए। Three Phase Loco में अगर हमको bogie आइसोलेट करने की ज़रूरत है तो वो हम switch no 154 से भी कर सकते हैं और bogie वन को एस आर वन की एम सी बी से आइसोलेट कर सकते हैं और bogie टू को एस आर टू की एम सी बी से भी आइसोलेट कर सकते हैं। bogie को 154 switch से कब आइसोलेट करेंगे और कब M C B one twenty seven point one by one और one twenty seven point one by two से आइसोलेट करेंगे, इसके बारे में एक अलग से वीडियो बना हुआ है, आप लोग उसमें देख सकते हैं कि किस फॉल्ट में bogie आइसोलेट करने के लिए switch 154 का यूज़ किया जाएगा और किस फॉल्ट के लिए bogie आइसोलेट करने के लिए एमसीबी का यूज़ किया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं कि अगर bogie को switch 154 से आइसोलेट करना हो तो वो कैसे किया जाएगा। यहाँ पर फिगर में देखिए एस बी वन पैनल आपको दिखाया गया है। इसमें सबसे ऊपर चार प्रोग्राम switch दिए हैं। सबसे लेफ्ट में switch नंबर 152, उसके बगल switch नंबर 154, उसके बगल switch नंबर 160 और उसके बगल 237.1। रुकिए हम इसको जूम करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए switch नंबर 154 है, bogie कटआउट का लिखा है। इसका जो switch है ये इस समय नॉर्म की तरफ है, इसकी नॉर्मल पोजीशन एन की तरफ रहती है, यानी नॉर्म की तरफ रहती है। लेफ्ट में वन लिखा हुआ है, राइट में टू लिखा है और नीचे वन एंड टू दोनों लिखा हुआ है। मतलब कि नॉर्मल अवस्था में जब दोनों bogie वर्किंग में होती है तो इस 154 switch की पोजीशन नॉर्मल पे रहती है। अब मान लिया हमको bogie वन आइसोलेट करना होगा तो कुछ चीज़ों को फॉलो करते हुए इस switch को हम एंटी क्लॉकवाइज वन पर कर देंगे, जिससे हमारा bogie वन आइसोलेट हो जाएगा। और अगर हमको bogie टू आइसोलेट करने की ज़रूरत है तो कुछ टर्म को फॉलो करने के बाद इस switch को क्लॉकवाइज घुमा के सेकंड नंबर पर कर देंगे और bogie नंबर टू हमारी आइसोलेट हो जाएगी। ये जो वन एंड टू वाली पोजीशन है, इस पोजीशन का यूज़ सिंगल Loco में नहीं होता है, इसका यूज़ मल्टीपल Loco में होता है। जब किसी कारण से हमारे दोनों ट्रैक्शन कन्वर्टर आइसोलेट हो जाए या दो बर आइसोलेट हो जाए या दो प्रोसेसर आइसोलेट हो जाए, मतलब कि उस समय फैटल एरर आ गया हो, मेन पावर ऑफ का मैसेज हो, तो इस switch को वन एंड टू पर कर देंगे, जिससे कि हमारे इस Loco से पावर नहीं मिलेगा, लेकिन हम इस Loco से पिछले वाले Loco का पावर लेकर गाड़ी को हम चला सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं कि bogie आइसोलेट करने के लिए कौन से टर्म्स को हमको फॉलो करना पड़ेगा। जब हमारा Loco रनिंग कंडीशन में होगा, अगर उस समय हमको bogie आइसोलेट करने की ज़रूरत है तो हमको क्या-क्या टर्म्स फॉलो करना पड़ेगा। सबसे पहले हमको थ्रॉटल को जीरो पोजीशन पर करना पड़ेगा और उसके बाद वीसीबी को ओपन करना पड़ेगा। जब वीसीबी ओपन करते हैं तो फ्रेंड्स आप लोगों को पता है नोड जो है वो 550 आ जाता है स्क्रीन पर, तो नोड 550 आने का इंतज़ार करेंगे। उसके बाद हम एस बी वन पैनल पर जाएंगे जो कि मशीन रूम नंबर वन में है, और उस पैनल पर पहुंच गए।
switch 154 पर पहुंचेंगे और इस switch से अगर हमको bogie वन आइसोलेट करना है तो उसको एक नंबर पर कर देंगे एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर, और अगर bogie टू को आइसोलेट करना है तो क्लॉकवाइज घुमाकर सेकंड नंबर पर कर देंगे। और ऐसा करने के 10 सेकंड बाद bogie हमारी आइसोलेट हो जाएगी। दूसरा कंडीशन है कि लोको हमारा इस समय खड़ा हुआ है, उस समय हम क्या करेंगे, उस समय हमको थ्रॉटल ज़ीरो पे करना है, उस समय नोड हमारी 590 आ जाएगी और जब 590 आ जाएगी तो हम उस एस बी वन पैनल में लगे हुए switch 154 को यूज़ करके bogie आइसोलेट कर सकते हैं और उसके 10 सेकंड बाद bogie आइसोलेट हो जाएगी। जब लोको खड़ा हुआ है उस समय हम एक प्रिकॉशन के तौर पे हम रिवर्सर को भी बीच में कर देंगे ताकि हमारा ट्रैक्शन कन्वर्टर के डीसी लिंक है वो डिस्चार्ज हो जाए और उसके बाद हम 154 switch का यूज़ करके हम bogie आइसोलेट कर दें। यहाँ एक बात ये ध्यान देने वाला है कि bogie आइसोलेट करने के लिए हमको सी ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब एक बार bogie आइसोलेट हो चुका हो उसको वापस हमको सर्विस में लाना है तो उस समय हमको सी ऑफ करना पड़ेगा, क्योंकि bogie आइसोलेट करने के बाद हमारा सब सिस्टम आइसोलेट हो जाता है और जब भी सब सिस्टम को हमको सर्विस में लाना होगा तो सी ऑफ करने के बाद ही उस सब सिस्टम को वर्किंग में लाया जाता है। तो इस तरह आज के वीडियो में हम लोगों ने switch नंबर 154 के द्वारा bogie आइसोलेट करने का प्रोसीजर सीखा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.